आज से 21 दिन तक कुम्बराशी जो होगा उसे रोक नहीं पाओगे एक घटना होकर रहेगी इसे नहीं टाल सकते हैं नमस्कार दोस्तो जय भोलेनार दोस्तो आज हम आपको कुम्बराशी के बारे में बताने वाले हैं जहां दोस्तो आज से लेकर 21 दिनों तक कुम्बराशी ये घटना होने वाले हैं उसे आप रोक नहीं पाएंगे घर परिवार का माहोल पर आपको थोड़ा ध्यान देनी की जरूरत है परिवार के किसी सदेसे से कहा सुनी होनी की संभवना बन रही है जिसे आपका मन काफी हताश रहेगा शादी शुदा लोगों का जीवन मिला जुला रहने वाला हैं आप अपने रिस्तों के बीच किसी भी प्रकार की गलत फईमिया उत्पन्न मत होने दीजेगा तो आप बात करते हैं उन घटनाओं के बारे में जिसे आप रोप नहीं पाएंगे आर्तिक मामलों के लिहाद से दिन बहुती अच्छा रहीगा अपनी जिवन साथी का आपको पूरना सहयोग मिलेगा आपकी सोचे हुए काम भी समय पर पूरे होंगे इससे आपका मन खुश रहेगा पैसों से जुड़ा हुआ कोई मामला आप के लिए कुछ दिनों के लिए खास बना रहीगा आपकी आर्तिक स्थिति में अच्छा सुधार होगा उसमें किसी संबंदी या फिर मित्र का योगदान रह सकता है आप कोई नई बात सिख सकते हैं या कोई नई आदत आपको लग सकती है मित्रों और संबंदियों का आपको पूर्ण सहयोग मिलेगा आपकी आमदनी में भी रुद्धी होगी कुरोद में आकर किसी को कोई बात ना कहेगा अपने कुरोद पर नियंतरं करना आपको सीखना होगा किसी बड़े काम की योजना ना ही बनाए तो ही अच्छा रहीगा तो चिले आप बात करते हैं कौई से बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में जानते हैं आपके खानपान की आदतों में कुछ बदलाव आ सकता है किसी प्रकार के धार्मिक कार्यों में शामिल होने का मोका भी आपको मिल सकता है बच्चों से जुड़ी हुई कोई अच्छी खबर आपको सुनने को मिल सकती है कई तरह के मामलों को एक साथ आपको निव्टाना होगा इसमें आप सपल भी रहेंगे कोई छोटा मोटा विवाद भी हो सकता है इसलिए सावधान रहे काम में मन कुछ कम ही लगेगा तो चलिए बात करते हैं आपका धनर अशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आप अपने आत्म विश्वास में कमी महसूस कर सकते हैं कारेस्तल में आने वाली मुश्किलों और सहाय नह महसूस करे बलकि पूरा सहस बटोर कर हर कारे को पूरा करे आपके सितारे बता रहे हैं कि जल्द ही धनलाव होगा या पदोनती भी आपको मिल सकती है आप निराश मसुस करेंगे लेकिन अपने विश्वास को कम बिल्कुल भी ना होनी दे आप उन मुसीबतों का भी कुशलता से सामना करेंगे जो आपकी प्रगती को भी प्रवावित कर रही है तो चलिए करियर राशिपल की भी बात करते हैं आपका प्रदर्शन प्रवावशाली रहेगा अगर किसी का ध्यान आपके और नहीं है तो भी निराशान न हो भीशे में इससे आपको लाव ही होगा क्योंकि आपके बॉस आपको ज़्यादा केंदरीत वो लगन से काम करने वाला समझेंगे अपने सातियों वो अधिकारियों की सखरत्मक प्रतिक्रिया के बाद आप सपलता की उन्चायों को छोलेंगे लवर अशिपल के बात करें तो अभी आप अपने प्रेमस संबंदों में अधिक कामुकता और रोमांस महसूस करेंगे अपनी दिंचरह में बगलाव करके या अपने साति की पसंद का ख्याल रखकर आपको वो सब मिलेगा जो आप चाते हैं कोई दोख, अपमान या कोई रोग इस समय चिंता का विशे हो सकता है आत्म निर्बर होने और हर तरग की निराशा को दूर करने के लिए अब समय शुबर है स्वास्तर अशिपल की बात करें तो कोई भी भारी समान उटाती समय आपको चोट लग सकती है आपको सावधान रोनी के आउशकता है ऐसा कोई भी कारिय ना करें जिससे आप पर काम का ज़्यादा दबाव पड़े तो ये था कुम राशी के बारे में अब बात करते हैं सुबश शाम दीपक जलाने से आपके सारे दुख दूर हो जाएंगे तो किस तरह से हो जाएंगे? जारेंगे शास्त्रों के आणूसार देखा जाए तो पूजापाठ, शुबबा कार्या, उस्तो या किसी भी त्योहार पर दीपक जरूर जलाय जाता है इन सबी की शुरुआत दीपक जलाने से ही की जाती है शास्त्रों में दीपक जलाने के एक नहीं बल्कि बहुत से फैदे बताएंगे हैं धर्म शास्त्रों के अनुसार अगनी पृत्वी पर सूर्य का बदला हुआ रूप है अगनी देव को साक्षी मन कर उनकी मौझुदगी में के गए कारियों में सपलता अवश्य प्राप्त होती है प्रकाश को ज्यान का प्रतिक भी माना जाता है प्रकाश से मन के सभी प्रकार के विकार दूर हो जाते हैं इतना ही नहीं बलकि जीवन के कष्ट भी समाप्त होते हैं अगर आप सुबह शाम दीपक जलाते हैं तो इससे आपको कई प्रकार के लाब मिलेंगे तो आज हम आपको दीपक जलाने के लिए नियाम फाइदे और कुछ उपायों के बारे में जानकारी देंगे पुर्णीमा पर किया जाता है दीपदान अगनी पुरान के अनुसार देखा जाए तो अगर कोई मनुष्य या फिर भ्रम्मन घर में एक वर्ष तक दीपक दान करता है तो उसको अपने जिवन में सब कुछ मिलता है चतर मास पूरे अधिक मास अधिक मास की पूर्णीमा के दिन मंदीर या पवितर नदियों के किनारे दीपक दान करने से मनुष्य को विश्णलोग की प्रप्ति होती है मानेतानुसार दीपदान करते वक्त भगवान स्वय उपस्तित रहते हैं और इस वज़र से अगर उस दवरान आप अपने मन की कोई भी मुराद मांगते हैं तो वह भी पूरी हो जाती है दीपक जलाने के फाइदें अगर आप रोजाना सुबह शाम दीपक जलाते हैं तो दीप की जोद से समस्त पाप नश्ट होकर जीवन में सुक सम्रुदी आयो सुक में जीवन में रुद्धी होती है गाई के घीका दीपक जलाने से वातरों में मौजुद सभी रोगाणों नश्ट हो जाती हैं और घर में अच्छा खासा माहूल बना रहता है दीपक जलाने से हमें अपने जीवन में हमेशा उंचा उठनी की प्रियर्णा मिलती हैं जीवन का अंदकार दूर हो जाता है अब दीपक जलाने के कुछ नेमों के बारे में भी जान लेते हैं ऐसा माना जाता है कि अगर दीपक की लव उत्तर दिशा की तरफ रखा जाए तो इससे स्वास्थ और प्रसनता में बड़ोतरी होतі है अगर आप दीपक की लोव पुर्व दिशा की तरफ रखते हैं तो इसे आयू की उरुद्धी होती है अगर आप मिट्टी का दीपक जला रहे हैं तो आपको इस बात का जान रखना होगा कि दीपक साप और साबुत होना चाहिए पूजा में टोटा हुआ दीपक अशुब माना जाता है वास्तुनियम के अनुसार अखंड दीपक पूजा स्तल के अगनियव कोन में रखना चाहिए इसे शत्रु पर विजय हसिल होती है और घर में सुक सम्रुद्धी बनी रहती है अब बात करते हैं दीपक के कुछ उपायों के बारे में येश्च वैबव की प्राप्ती करने के लिए आप दिवारी के दिन माता लक्षमी जी के समक्ष सात मुखी दीपक जरू जलाए इसे माता लक्षमी जी प्रसन होंगी और जीवार में कभी भी धन की कमी उत्पन नहीं होगी अगर आप आर्तिक तरक्य प्राप्त करना चाते हैं तो पूजा के दवरान गाई के घी का दीपक जलाए अगर आप दिवाली के दीन गी के दीपक के साथ साथ तील के तेल का अखंड जोग जलाते हैं तो इसे देवी देवता प्रसन हो जाते हैं राहु केतु को शांत करने के लिए अलसी के तेल का दीपक जलाए अगर आप भगवन विश्णुचु को प्रसंद करना चाहते हैं तो इसके लिए गोल और गहरा दीपक जला सकते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपने इस वीडियो के माध्यम से कुम्ब राशी के बारे में जाना होगा और दीपक जलाने के फायदों के बारे में भी जाना होगा इसी तरह हर राशीपल के रिलेटेड वीडियो देखने के लिए और अध्यात्मीक बातों को जानने के लिए हमारी चैनल ट्रेंडिंग राशीपल को सब्सक्राइब जरू कीजिगा दोस्तों अगर आपके जीवन में कोई प्राब्लेम चल रही है या फिर कोई परेशानी चल रही है उसका भी हल जानना चाते हैं तो भी आप हमसे संपरका कर सकते हैं इस वीडियो में एपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर कॉल करें अथो वाट्सअप मेंसेज करें हमर तरब से रिपला जट से मिल जाएगा और आपके सबी प्राब्लेम परिशानियों का समधान भी किया जाएगा तो आज के चुड़ों में बस इतना है दोस्तों मिलते नेवरों के साथ धन्यवाद